कि आप सब बच्चों को एक सूचना बताया जा रहा है और आज 23 मार्च है ना तो भारत सरकार का तुगलकी फर्मान जारी हुआ है कि आप सब बच्चों का विद्याले फिर बंद किया जा रहा है क्योंकि करोना बढ़ रहा है सांत रहिए कि आपका विद्याले आज 31 मार्च तक विद्याले बंद रहेगा ठीक है और आप सब लोगों को बताना चाहेंगे कि यही काम पिछले साल भी हुआ था कि यह खपते के लिए लागडाउन किया जाएगा जब आपका एनुवल इक्जाम चल रहा था और तब से ले युगलकी फर्मान जो हमारे सरकार है वह अब आदेश कर दिये कि अब फिर जो है कि यह बिद्याले फिर बंद होगा मन्मी योगी आदित नात महराज जी मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप बच्चों के भविस्ट के साथ और जो प्राइबेट अध्यापक विद्या प्राशन नहीं किया और हम लोगों ने पूरा सपोर्ट किया लेकिन बीच में अगर करोना फैल रहा है तो मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि जब गोरतपुर महोस्व आप करा रहे थे तब करोना फैल नहीं रहा था जब आप यहां पे प्रयाग राज में कुम्ब का मेला लगवा रहे थे तब करोना नहीं फैल रहा था जहां पे करोड़ों लोग अशनान करने गए और अभी हरीद्वार में महा कुम्ब का आयोजन आप करवा रहा है तब करोना नहीं फैल रहा है और बिद्याले जो बच्चों का सबसे देश की रिण की हड़ी होते हैं जिनकी बुनियादी सिक्षा प्रारंभी सिक्षा बिल्कुल बर्बात कर दिया है पिछले दो साल से और आप जाके फिल लगडाउन आप लगा रहा हैं तब से पूछना चाहेंगे कि बच्चों के भविस के साथ आप मैच क्यों खेल रहा हैं यह जितने भी बच्चे हैं अगर एक कुछ लायक बनें आप लोग अपना जब रहेली निकालना रहेगा तो परोना आपके पास नहीं रहता है और जब आपको लगेगा कि आपके विपक्ष में लोग खड़े हो रहे हैं तो आप करोना का ड्रामा कराके विद्याले को सबसे पहले अब बरबात कर रहे हैं आप बिद्याले में अप बोरफपूर जीले में 193 लोगों ने अपने विद्याले की मानता निरस्त करा लिया जानते हैं क्यों मानत्र योगी आदितनात जी क्योंकि वो लीज पर चलाते थे और उनका भारा हुआ करता था चाली साजार पहले तो क्या करे और हम अध्यापक करे जितने भी 16-17 स्टाप है इन सर लोगों की रोजी रोटी चलती है इन बच्चों के और इस विद्याले के संस्था से आप लोग हमारे पेट के प्रहार कर रहा है हम लोगों के ब्योसाय से प्रहार कर रहा है अगर आपको लग रहा है ठीक विद्याले बंद कर दीजिए तो अगर लग नियम को फालो करने के लिए तयार हैं कि अगर लस्ट में जाते हैं और ही कानगे इन बच्चों चैर्ण को देखिए इ jerk क overlap बच्चों के पी तूरी कर आफ ये अकि फिर आप सब लगाए इसे पूरी पर हाई बरबाद हो गई अब यानि आपने एक हटे का लगाया है आपकी नियत पे तो मुझे 100% विश्वास हई नहीं है कि आप करोगे क्या आप पूरे साल पर हाई बरबाद करोगे हाथ नीचे करिए अब ये बक्चे करेंगे क्या किताब लेकिन के गार्जियन करें हम लोगों ने पूरा सरकार का साथ दिया जितना हो सकता था सब लोगों ने साथ दिया लेकिन अब इतनी कंडिशन होने के बाद विद्याले खुलने के बाद आप लोग बिद्याले बंद कर रहा है ये बहुत ही गलत कर रहा है और आपका पोलेटिकल जो फंडमेंटल जिस कि ताना साही उतना ही अच्छा लगता है जितना ताना साह के अंत होने का समय जादा दूर हो और आपका समय बिल्कुल नजदीक आ गया है तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप ये काम बिल्कुल मत करिएगा एक अपरेल के बाद अगर विद्यालब फिर से आप बढ़ाएंगे इन सब चेहरों को देख लीजिए और इनके गारजीयन को लेके अपने पूरे स्टाफ को लेके जीने से लेके मैं प्रदेश लेबल तक भरने पर बैटूंगा इस बात को याद रखिएगा क्योंकि सवाल हैं सिर्फ मेरे रोजगार का नहीं या मेरे जितने सा अपाथी और हम लोगों को बितता करंएं तो मैं उम्मीद करता हूं कि इक करेल के बाद आप इस तो भी दे खूल दीजिए हैं इन वद्चों के भ्विश्के साथ आपलो खिलवार मत करियेगा अप सब भीचों को सूचना बताया जा रहा है और आज 23 मार्च है ना? तो भारत सरकार का तुगलकी फर्मान जारी हुआ है कि आप सब बच्चों का बिद्धालब फिर बंद किया जा रहा है क्योंकि करोना बढ़ रहा है सान्त रहिए कि आपका बिद्धालब आज से 31 मार्च तक बिद्धालब बंद रहेगा ठीक है और आप सब लोगों को बताना चाहेंगे कि यही काम पिछले साल भी हुआ था कि यह खपते के लिए लागडाउन किया जाएगा जब आपका एनुवल इक्जाम चल रहा था और तब से लेके पूरा साल जो था वो बिद्याले बंद हो गया जिससे आपकी पढ़ाई ब बिद्याले फिर बंद होगा मन्नी योगी आदित नात महिराज जी मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप बच्चों के भविष के साथ और जो प्राइबेट अध्यापक बिद्याले में पढ़ा के अपनी रोजी रोटी कमा खा रहे हैं उनके पेट पे लाग्तियों मार इन बच्चों के भविष के साथ खिलवार क्यों कर रहे हैं ठीक है करोना अगर बढ़ रहा है बिद्याले बंद था पूरे साल में किसी एक अध्यापक ने किसी एक प्रबंदक में कभी भी बिद्याले खोड़ने के लिए कोई धाना प्रदर्शन नहीं किया और हम लोगों करने गए और अभी हरीद्वार में महा कुंब का आयोजन आप करवा रहे हैं तब करोना नहीं फैल रहा है बिद्याले जो बच्चों का सबसे देश की रिल की हड़ी होते हैं जिनकी बुनियादी सिक्षा प्रारंविक सिक्षा आप बिल्कुल बर्बात कर दिया हैं पिछल हुआ हैं अब बच्चों को लेके माई रोड पर बाट जाऊंगा यह मैं आपको खुला चैलेंज कर रहा हूं क्योंकि बात चिर्फ मेरे तक कर नहीं है है इन सारे बच्चों का भविस है और शारे बच्चों का भविस आप अंधकार में ढाल रहे हैं आप लोग हुद नही विद्वयाले की मानता निरस्ट करा लिया। जानते हैं क्यों? मानत योगी आदितनात जी। क्योंकि वो लीज पर चलाते थे और उनका भारा हुआ करता था 40,000-45,000 उसे मंधली हुआ करता था। वो भारा ना चुकाने के वज़े से चुकि माली को भारा चाहिए। उन लोग पर चाहिए। जानते हैं क्योंकि विद्वयाले के संसा से। आप लोग हमारे पेट पर प्रहार कर रहा हैं। अगर आपको लग रहा है ठीक है विद्वयाले कर दीजिए। तो आप यह भी अपने नियत को साफ करिए। कि कुम्ब का जो मेला महा कुम्ब का लगवाने वाल सामा करवा रहे हैं वह भी बंद करवा यह यानि आप खुद नियम का पहले फालो करिये हम लोग नियम को फालो करने के लिए तयार हैं। अगर लास्ट में जाते जाते यही कहेंगे इन बच्चों को चेहरों को देखिए। इनके माता-पिता ने सारे बच्चों का इनका पूरी पर हाई बरबाद हो गई। आप यानि आपने एक हटे का लगाया है आपकी नियत तो मुझे 100% विश्वास हई नहीं है कि आप करोगे क्या आप पूरे साल पर हाई बरबाद करोगे हाथ नीचे करिए अब यह बक्चे करेंगे क्या कितार लेकिन के गार्जियन करें पूरा सरकार का साथ दिया जितना हो सकता था सब लोगों ने साथ दिया यह अब इतनी कंडिशन होने के बाद बिद्याले खुलने के बादुथ्यागे करोना भाज जाता तो उसकल कर लिव लेकिन अगर फिर साल भर का ड्रामा आपने किया तो निश्चित तर पर याद रखिएगा कि ताना साही उतना ही अच्छा लगता है जितना ताना साह के अंत होने का समय ज्यादा दूर हो और आपका समय बिल्कुल नजदीक आ गया है तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप यह काम करेंगे तो इन सब चेहरों को देख लिए और इनके गार्जियन को लेके अपने पूरे स्टाप को लेके जीने से लेके मैं प्रदेश लेबल तक भरने पर बैटूंगा इस बात को याद रखिएगा क्योंकि सवाल हैं सिर्क मेरे रोजगार का नहीं या मेरे जितने इन बच्चों के पढ़ाई का भविष का सवाल है तो मैं इन बच्चों को लेके धरने पर जाओंगा अब जरूरत पढ़ा तो समभाधानिक भी हो जाओंगा इसी के साथ मैं सरकार से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर एक हफ्ता में बंद करने से करोना भाग जाता है तो हम सब लोग आपके साथ हैं अगर नहीं भागता है तो एक अपर इसे छोड़ दीजिए हम लोगों को को कोरोना होगा मरेंगे क्या करेंगे हो हम लोगों की रिस सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल समतावाज टीवी को एल आइकोन दवाना ना भूलें सबसे पहले हमारी वीडियो देखने के लिए